हम देख रहे हैं हमारी बारहवीं कक्षा के चौथे अध्याय के प्रश्न उत्तर, यानी कि आज बारी है कि जो अध्याय हमने पढ़ा है उससे हमने क्या सीखा और किस तरीके के प्रश्न उसमें से आते हैं और हम किस तरीके से उसके उत्तर देने में सक्षम हैं, यानी कि सेल्फ एनालिसिस है मेरे प्यारे बच्चों। तो ध्यान से हम सुनेंगे और ध्यान से हम आंसर को करेंगे, राइट। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं भाग नौ के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न। पहला प्रश्न क्या है? समाज में जनन स्वास्थ्य के महत्व के बारे में अपने विचार प्रकट कीजिए, राइट। यानी क्वेश्चन क्या है कि भाई हमें अपने समाज को, ठीक है, जनन स्वास्थ्य देना है तो हम उसके बारे में क्या सोचते हैं, मतलब क्या है रिप्रोडक्टिव हेल्थ से हमें क्या क्या इंपॉर्टेंस है, क्या उसका सिग्निफिकेंस है, क्यों ज़रूरी है, राइट। तो देखो बच्चों, जो जनन स्वास्थ्य है उसका मतलब क्या है कि हम भावनात्मक, सामाजिक, शारीरिक, मानसिक इन त-, सभी तरीके से जब स्वस्थ होंगे तो उसी को हम जनन स्वास्थ्य कहते हैं, राइट। हमारी सरकार ने बहुत सारे कार्य किए हैं। तो आपको बता दूं कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद में ये इस मतलब इस टॉपिक पर ध्यान दिया गया, जो बहुत सेंसिटिव टॉपिक माना जाता है उस पर ध्यान दिया गया। और उन्नीस सौ इक्यावन में हमारे पास क्या हुआ, परिवार नियोजन योजना चलाई गई, जो बाद में परिवार कल्याण के नाम से जानी जाती है। इसी के अंतर्गत हम क्या बात कर रहे हैं कि जो आरसीएच यानी कि रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड हेल्थ के बारे में हम बात करें तो ये एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें हम सामूहिक रूप से मातृ एवं शिशु के जो हेल्थ होता है या उसका जो स्वास्थ्य होता है उसकी पूरी जानकारी रखते हैं और उनके लिए भिन्न-भिन्न कार्य भिन्न-भिन्न समय पर आयोजित किए जाते हैं। Is that clear? Now we have next question. प्रश्न दो में जनन स्वास्थ्य के उन पहलुओं को सुझाएं जिन पर आज के परिदृश्य में विशेष ध्यान देने की जरूरत है। यानी कि जो आजकल की लाइफस्टाइल चल रही है या आजकल का जो परिदृश्य चल रहा है उस हिसाब से हमें किन पहलुओं पर ज़्यादा गौर करना चाहिए, किन पहलुओं के प्रति हमें जागरूक रहना चाहिए, ये है हमारा प्रश्न। अब इसमें क्या देखें हम आंसर। देखो आज हमें मतलब जितने भी हम बहुत ज़्यादा देखो पढ़, पढ़ लिखे हैं, बहुत ज़्यादा शिक्षित हो गया है, हमारे समाज में बहुत ज़्यादा जागरूकता भी आ गई है, हमारी शिक्षा प्रणाली में भी हम जनन स्वास्थ्य का जो एक विषय है उस पर इजीली चर्चा करते हैं। तो सबसे बड़ी बात है इन सारी चीज़ों को देखने के बाद भी, इन चीज़ों पर कार्य करने के बाद भी जो जनसंख्या है वो अनियंत्रित ही है, राइट। तो सबसे पहले जो हमारी चीज़ें हमें देखनी है या नियंत्रित करनी है वो क्या है कि आज हमें अनियंत्रित जनसंख्या वृद्धि से होने वाली समस्याओं व सामाजिक उत्पीड़नों जैसे कि यौन दुरुपयोग, ठीक है, जो यौन दुर्व्यवहार होता है, दुरुपयोग होता है, उन जैसे अपराधों के प्रति जागरूकता पैदा करनी है ताकि लोग इन्हें रोकने और जननात्मक रूप से जिम्मेदार और सामाजिक रूप से स्वस्थ समाज करने के लिए जागरूक हो और उसके प्रति कार्य करें। Is that clear? Now we have next question. और इसके अलावा हम बात करें कि जो हमारी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है या हम कह रहे हैं कि हम जो गर्ल चाइल्ड को आने से पहले ही उसको हम भ्रूण हत्या कर देते हैं, उसके प्रति हमें जागरूक होना है। जितनी भी टेक्निक्स आजकल आई है उसका जो दुरुपयोग हो रहा है उसको भी हमें रोकना है और गांव-गांव जाकर के महिलाओं और पुरुषों में ऐसी जागरूकता पैदा करनी है ताकि वो इस तरीके के जो घंघोर या हम कह सकते हैं जो इस तरीके से, अ, कुंठित सोच वाले अपराध करते हैं उनसे हम रोक लगा सकें उन पर और उनको हम नियंत्रित कर सकें, राइट। नेक्स्ट हम बात करें कि क्या विद्यालयों में यौन शिक्षा आवश्यक है, यदि हाँ तो क्यों। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि हमारे विद्यालय में यौन शिक्षा जो है, इसके अलावा हम बात करें तो बढ़ती मादा भ्रूण हत्या, जैसा कि हमने कहा कि एमिनोसेंटेसिस जिस पर कानूनी रोक लगा दी गई है। क्यों लगा दी गई है रोक? क्योंकि जो, अ, मतलब, अ, जो लोग थे जिनकी कुंठित सोच थी वो क्या करते थे, इस इतनी अच्छी टेक्निक का यूज़ मादा भ्रूण हत्या के लिए करने लगे। तो इसके भी प्रति हमें लोगों को जागरूक करना है। Now we have next question, क्या विद्यालयों में यौन शिक्षा आवश्यक है? यदि हाँ तो क्यों और ना तो क्यों? तो मेरे प्यारे बच्चों, ये जो एक विषय है ये बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील तो है लेकिन इम्पॉर्टेंट भी है। क्यों? क्योंकि ये ऐसा एक मुद्दा है जिस पे चर्चा करना अति आवश्यक है। तो मेरा ये मानना है और आपका भी ये मानना होना चाहिए कि आजकल की जो शिक्षा प्रणाली है उसमें इस विषय पर चर्चा करना अति आवश्यक है। इसको हमें अपनी शिक्षा प्रणाली का भागीदार या हम कह सकते हैं कि एक, अ, जो ज़रूरी अवयव होता है या ज़रूरी पार्ट होता है उसके तौर पर लेना चाहिए। तो क्या हुआ, हाँ, विद्यालयों में यौन शिक्षा आवश्यक है क्योंकि छात्र छात्राओं को यौन संबंधी जानकारी देना, साथ में उनके साथ यदि कोई यौन दुर्व्यवहार हो रहा है उसके प्रति जागरूक करना अति आवश्यक है। तो विद्यालय जैसी जगह से तो अच्छी जगह कोई हो ही नहीं सकती है, राइट।
नाउ क्या आप जानते हैं कि पिछले 50 वर्षों के दौरान हमारे देश के जनन स्वास्थ्य में सुधार हुआ है? यदि हाँ तो इस प्रकार के सुधार वाले कुछ क्षेत्रों का वर्णन कीजिए। यानी कि हमें देखना है कि 50 सालों में हमारी सरकार ने क्या-क्या या ऐसे कार्यक्रम चलाए जिसके द्वारा कुछ चेंजेस आए हैं जो पॉजिटिव वे में हैं, तो हैं तो ऐसे एरियाज़ के बारे में हमें बताओ। तो हम बात करें कौन-कौन से एरियाज़ हैं, तो सबसे पहले हमने बात करी थी 1951 में हमने क्या चलाया, परिवार नियोजन एक कार्यक्रम चलाया जिसको हम बाद में परिवार कल्याण के नाम से जानते हैं। इसी के साथ में हमने आरसीएच के बारे में बात करी, reproductive and child health programme के बारे में। इसके अलावा हम क्या कर रहे हैं, कुछ श्रव्य दृश्य, यानी कि कुछ ऐसे नुक्कड़ नाटकों के द्वारा, कुछ ऐसी छोटी-छोटी फिल्मों के द्वारा, या कुछ ऐसे हम कह सकते हैं कि जो नाट्य प्रस्तुति के द्वारा हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं। बिल्कुल डेफिनेटली चेंजेस आया है। इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि यौन संबंधित मामलों के बारे में बेहतर जागरूकता, आधिकारिक संख्या में चिकित्सा सहायता प्राप्त प्रसव व बेहतर प्रसवोत्तर देखभाल, मातृ व शिशु मृत्यु दर में गिरावट आई है। डेफिनेटली लघु परिवार यानी जो न्यूक्लियर फैमिली है उसको भी बढ़ावा मिला है, जो एसटीडी है उसके प्रति भी लोग जागरूक हुए हैं और जो इस पर नियंत्रित लगा मतलब जो नियंत्रण हुआ है वो भी हमारे देखने काबिल है। इसके अलावा सभी यौन समस्याओं हेतु बढ़ी हुई चिकित्सा यानी बहुत सारी टेक्निक्स भी आई हैं जो कि हमें क्या करती है, समाज के बेहतर जनन स्वास्थ्य की ओर संकेत देती है। यानी कि डेफिनेटली पिछले 50 वर्षों में हमारे पास पॉजिटिव फीडबैक आया है, बहुत अच्छी टेक्निक्स आई है, बहुत सारी जो हमारी S T I, R T I, venereal disease है उसको कंट्रोल हुआ है और साथ ही साथ जो मातृ शिशु दर है, मातृ जो मृत्यु दर है और जो शिशु मृत्यु दर है उसमें भी हमने गिरावट देखी है। फिर हमारा जो नेक्स्ट प्रश्न है वो है जनसंख्या विस्फोट के कौन से कारण है, और ये प्रश्न जो है अधिकतर आता है, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही इजी है, समझ मतलब इजी, हम यदि हम ये चैप्टर समझ गए तो ये क्वेश्चन का आंसर हम इजीली कर सकते हैं और ये क्वेश्चन जो है बहुत ही कॉमन भी है। तो जनसंख्या विस्फोट के कौन से कारण हैं बच्चों? देखो सबसे पहली बात, जब हमने ये चैप्टर पढ़ा तो मैंने बताया था कि इसमें क्या हुआ कि जब अपन ने बहुत अच्छी टेक्निक्स लेकर आए, हमने चिकित्सा सुविधाओं को बढ़ाया, तो जो मातृ मृत्यु दर है उसमें गिरावट आई, पहला कारण। शिशु भी जो बच्चे हैं, नवजात शिशु है, इनको भी अच्छे से देखभाल की जाती है तो उनकी मृत्यु दर में भी गिरावट आई है। इसके अलावा हमने बात करी कि जो जनन करने वाले, जो जनन आयु वाले लोग हैं, उनकी मृत्यु दर में भी कमी आई है।
राइट। तो डेफिनेटली क्या हुआ कि हमने जनसंख्या विस्फोट को देखा। क्यों? क्योंकि देखो जहां पर हम एक अच्छा पॉजिटिविटी ला रहे हैं कि हम बेहतरीन टेक्निक्स ला रहे हैं, हम चिकित्सा सुविधाओं को अच्छा बना रहे हैं, लेकिन जब मृत्यु दर में कमी आएगी तो डेफिनेटली जनसंख्या बढ़ेगी। Is that clear? तो जनन आयु के लोगों की संख्या में वृद्धि होना, मृत्यु दर में तीव्र गिरावट, मातृ मृत्यु दर व शिशु मृत्यु दर में कमी, महिलाओं में अशिक्षित होना, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि अभी तक भी जबकि इक्वालिटी का जमाना है, शिक्षा का सभी को अधिकार होने के बावजूद भी आज भी कई ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाएं अशिक्षित हैं। इसकी वजह भी क्या हो रहा है, जनसंख्या में विस्फोट आ रहा है। परिवार नियोजन के तरीकों को पूरी तरीके से अपनाया नहीं जाता। जितने भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हमने देखे, barrier method, natural method, chemical method, surgical method, इनके लिए लोग अभी भी अवेयर नहीं हो पाए हैं। अच्छी स्वास्थ्य सेवाओं के कारण, जीवन स्तर में आए सुधार के कारण भी। नाउ क्या गर्भ निरोधकों का उपयोग न्यायोचित है? ये क्वेश्चन मेरा आपसे भी है। क्या हमने जब कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स देखे तो आपको क्या लगता है कि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स को यूज़ करना ठीक रहेगा? डेफिनेटली ठीक रहेगा, क्योंकि ये ऐसे मेथड्स हैं, इतने इजी इजी से मेथड्स हैं, चाहे केमिकल मेथड देख लो, चाहे नेचुरल मेथड देख लो, बैरियर मेथड देख लो, सर्जिकल मेथड देख लो, कोई भी बच्चों हार्म नहीं है इसके अंदर। हम बड़ी-बड़ी बीमारियों से बच रहे हैं, हमारा पूरा रिप्रोडक्टिव हेल्थ जो है काफ़ी बेहतरीन हुआ है। तो मेरे हिसाब से और हम सबके हिसाब से क्या होना चाहिए कि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स का यूज़ करना बिल्कुल न्यायोचित है। Is that clear? Now जनन ग्रंथि को हटाना, it's a very sensitive and important question now in a days. जनन ग्रंथि को हटाना गर्भ निरोधकों का विकल्प नहीं माना जाता है, क्यों? Again I repeat this question कि जनन ग्रंथि को हटाना मतलब अपन जनन ग्रंथि फीमेल और मेल का जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, यदि हम उसी को हटा दें तो क्या होगा? क्या ये सही है? नहीं तो क्यों? आइए देखते हैं। जनन ग्रंथियां संतान उत्पन्न करने वाले अंग हैं। पुरुष में पाई जाने वाली है वृषण यानी कि टेस्टिस, एंड इसी प्रकार स्त्री में पाई जाने वाली है अंडाशय ओवरी। क्या आप इसी को रिमूव कराना चाहेंगे? वृषण में शुक्राणुओं का तथा अंडाशय में अंडाणुओं का निर्माण होता है। गर्भ निरोधकों के प्रयोग के लिए स्वस्थ अंगों के शरीर से हटाना बिल्कुल भी न्यायोचित नहीं है।
इससे अच्छा हम कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड ही यूज़ कर लें ताकि हमारी जो बॉडी है उसका जो साइकिल है वो प्रॉपर बना रहे। Is that clear? Next question हम बात करें तो उल्बेधन एक घातक लिंग निर्धारण प्रक्रिया है, यानी कि एमनियोसेंटेसिस, जिसके बारे में हमने काफ़ी अच्छे डिटेल में बात करी थी, जो हमारे देश में निषेधित है, क्या आवश्यक होना चाहिए, टिप्पणी करें। देखो एमनियोसेंटेसिस नो डाउट बहुत ही अच्छी टेक्निक थी, इसमें हमने मतलब मेंडेलियन डिजीज़, क्रोमोसोमल डिजीज़, बच्चे का मानसिक जो एक हम कह सकते हैं स्वास्थ्य है, शारीरिक स्वास्थ्य, सब पता लगा लेते थे। लेकिन इसी के साथ साथ हमने बोला था कि क्रोमोसोम्स का भी पता लग जाता है, और जब क्रोमोसोम का पता लग जाता है तो easily we can identify about the foetus which is male और फीमेल। मतलब जो फीटस है वो कैसा है, मेल है कि, अ, मतलब हम कह सकते हैं गर्ल चाइल्ड है या फिर बॉय चाइल्ड है। तो इससे क्या हुआ, लोगों ने इसका दुरुपयोग करना स्टार्ट किया। Is that clear? और क्या हुआ, मादा भ्रूण हत्या का जो एक हम कह सकते हैं कि कर्व था, एक जो हमारा, अ, ग्राफ था वो बहुत पीक पर चला गया ड्यू टू दिस टेक्निक। तो इसी वजह से हमारे कानून ने क्या किया, इसको निषेधित कर दिया, रोक लगा दी। तो क्या होगा, इस पर रोक लगाना अति आवश्यक है। Now we have next question, बंधे दंपतियों को संतान पाने हेतु सहायता देने वाली कुछ विधियाँ बताएँ। तो आपको याद हो तो हमने ए आर टी पढ़ा था। ए आर टी में हमने बहुत सारी टेक्निक्स पढ़ी थी जो फीमेल फर्टाइल नहीं है उनके लिए भी और जो मेल फर्टाइल नहीं है उनके लिए भी। Is that clear? जैसे कि हमने बोला था आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन फॉर मेल या स्टराइल मेल, और हमने बात करी थी इन विट्रो, अ, जो हमारी इन, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन है, एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी है जिसमें हमने गिफ्ट देखा था, जिफ्ट देखा था, राइट। फिर हमने यू आई यू टी देखा था, बहुत सारी टेक्निक्स हमने बात करी थी, वो ही चीज़ इसके अंतर्गत आएगी। तो ये जो टेक्निक्स है उसको हम कहते थे असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, यानी कि ए आर टी, राइट। इसमें हम इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करवा रहे थे, एम्ब्रियो ट्रांसफ़र हो रहा था, सारी की सारी टेक्निक मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ। टेस्ट ट्यूब बेबी बना। फिर हमने बात करी थी कि जो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन है उसके अंदर भी हम जो पेरेंट्स हैं जो काफ़ी टाइम तक स्टराइल हैं उनको हम पेरेंट्स बनाने में ये कारगर साबित होती हैं। Is that clear? Now We have next question, किसी व्यक्ति को यौन संचारित रोगों के संपर्क में आने से बचने के लिए कौन-कौन से उपाय अपनाने चाहिए? यानी कि हमें पूछा जा रहा है कि S T I, R T I, venereal disease से बचने के लिए हम कौन-कौन सी चीज़ों पर ध्यान दे सकते हैं या कौन-कौन से उपाय कर सकते हैं। तो बच्चों बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि हमने बोला था मैथुन के समय हमेशा कॉन्डोम का यूज़ करें, किसी भी व्यक्ति से या एक या एक से ज़्यादा व्यक्तियों के साथ यौन संबंध ना बनाएं। यदि कोई आशंका है तो तत्काल ही प्रारंभिक जांच के लिए जाएं और पूरा इलाज लें। इसके अलावा हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो निम्न वाक्य सही है या गलत व्याख्या बतानी है। ठीक है, ये क्वेश्चन हम करेंगे। क्या हुआ, गर्भपात स्वतः ही हो सकता है, क्या ये सही है या गलत है? हमें बताना है क्या अबॉर्शन अपने आप हो जाता है, ये गलत बात है या सही बात है? तो मेरे प्यारे बच्चों ये बात बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि सामान्य परिस्थितियों में गर्भपात नहीं होता है। किसी दुर्घटनावश या स्वैच्छिक रूप से गर्भ समापन होता है। स्वैच्छिक गर्भपात को चिकित्सीय सगर्भता समापन यानी कि एमटीपी कहते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, बंध्यता को जीवनक्षम संतति न पैदा कर पाने की अयोग्यता के रूप में परिभाषित किया गया है। यानी कि जो कपल है वो बहुत टाइम से एक साथ रह रहे हैं, कोहैबिटेट में हैं, उसके बाद भी वो स्टेराइल है, तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं, स्टेरिलिटी या फिर बंध्यता कहते हैं। तो हमसे पूछा जा रहा है क्या ये सदैव स्त्री की असामान्यताओं या दोषों के कारण होता है? क्या इसके लिए सिर्फ और सिर्फ फीमेल रिस्पॉन्सिबल है? नहीं, ये सरासर गलत है। हमने जब टेक्निक्स करी थी बच्चों एआरटी में, तो आपने देखा था हमने आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन किया था जो मेल्स के लिए था, और हमने बहुत सारी ऐसी टेक्निक करी थी जो फीमेल्स के लिए थी। तो दोनों ही रिस्पॉन्सिबल है। Is that clear? तो गलत, बंध्यता हमेशा स्त्री को असामान्यता या दोषों के कारण नहीं होती, कभी-कभी पुरुष भी बंध्यता के लिए दोषी होते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्राकृतिक गर्भ निरोधक उपाय के रूप में शिशु को पूर्ण रूप से स्तनपान कराना सहायक होता है। याद करो हमने नेचुरल जो मेथड से उसके अंदर कुछ बात करी थी, तीन मेथड्स देखे थे हमने, विड्रॉल मेथड, हमने रिदम मेथड देखा था और लैक्टेशन एमेनोरिया देखा था। तो स्तनपान के द्वारा भी प्राकृतिक रूप से हम क्या कर रहे थे भाई, अवांछित गर्भधारण से बचा जा सकता था। इज दैट क्लियर? तो ये बिल्कुल सही है, शिशु को पूर्ण रूप से स्तनपान कराने से अंडोत्सर्ग, अंडोत्सर्ग नहीं होता है, अतः जो हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है वो नहीं हो पाती है और इस तरीके से क्या हो सकता है, गर्भधारण से बचा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें तो लोगों के जनन स्वास्थ्य के सुधार हेतु यौन संबंधित पहलुओं के बारे में जागरूकता पैदा करना एक प्रभावी उपाय है, सही है या गलत है? बहुत ही नॉर्मल सी बात है, यदि हमें रिप्रोडक्टिव हेल्थ को अच्छे से बनाना है या बहुत अच्छे से यदि हमें रिप्रोडक्टिव हेल्थ चाहिए, ऐसा समाज चाहिए जिसमें जनन स्वास्थ्य बहुत बेहतरीन हो, तो लोगों को जागरूक करना अति आवश्यक है। बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें, निम्नलिखित कथनों को सही करें, मतलब कुछ हमें कथन दिए हुए हैं उसको हमें सही बनाने हैं। तो गर्भ निरोधक के शल्य क्रियात्मक उपाय युग्मक बनने से रोकते हैं। तो याद करो जब हमने वासेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी पढ़ी थी, ठीक है, यानी कि मेल और फीमेल की जो नसबंदी हमने पढ़ी थी, उसमें कहीं पर भी हमने ये बात बोली थी क्या कि गर्भ निरोधक के शल्य क्रियात्मक उपाय से युग्मक ही नहीं बनते, गैमीट्स ही बनना बंद हो जाएंगे, एग ही नहीं बन रहा है या फिर स्पर्म ही नहीं बन रहा है, ऐसा तो नहीं था। हमने क्या किया था, कट करके और उसको स्टिच कर दिया था, लेकिन बाकी चीज़ें तो बन रही थी, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन वगैरह तो बन रहे थे, राइट। तो क्या हुआ, गर्भ निरोधक के शल्य क्रिया उपाय युग्मक बनाने से नहीं रोकते, बल्कि युग्मक परिवहन को रोकते हैं, ठीक है, ताकि वो मोटाइल ना रह सके। सभी प्रकार के यौन संचारित रोग पूरी तरह से उपचार योग्य हैं ना, हमने याद किया था एक दो तीन, तीन एच याद करे थे, ठीक है। कौन कौन से थे, यकृत शोथ बी, जननिक हर्पीस और एचआईवी, ये तीन ऐसे संक्रमित यौन संक्रमित रोग हैं जिनका उपचार नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करें, ग्रामीण महिलाओं के बीच गर्भ निरोधक के रूप में गोलियां, पिल्स जो हैं वो बहुत अधिक लोकप्रिय हैं। तो क्या कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स सिर्फ और सिर्फ ग्रामीण महिलाएं ही यूज करती हैं? हाँ, हम मानते हैं कि कॉमन है, लेकिन ये शहरी जो महिलाएं हैं उनके बीच में भी कॉमन है और ग्रामीण महिलाओं के बीच में भी कॉमन है। Is that clear? Now we have next question. ET तकनीकों में भ्रूण को सदैव गर्भाशय में ही स्थानांतरित किया जाता है। हमने बात करी थी एट सेल वाली, बिफोर एंड आफ्टर। हमने एक बार फैलोपियन ट्यूब में डाला था और एक बार यूट्रस में डाला था, याद करो। तो ईटी तकनीकों में आठ ब्लास्टोमियर से ज़्यादा अवस्था वाले भ्रूण को कहाँ डालते हैं हम, गर्भाशय में स्थानांतरित करते हैं, जबकि आठ ब्लास्टोमियर से कम अवस्था वाले भ्रूण को हम अंडवाहिनी में स्थानांतरित करते हैं। Is that clear? तो इस तरीके से आज हमने बारहवीं कक्षा के चौथे अध्याय के प्रश्न उत्तर भी देख लिए हैं। आपको अभी तक आत्मज्ञान हो गया होगा कि आपको अभी कितना पढ़ना है।
ठीक है, कैसे आप किस क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पा रहे हैं तो आप जाएंगे प्रीवियस वीडियोस में, पूरे वीडियोस को अच्छे से देखेंगे, उसके बाद प्रश्न उत्तर पे जाएंगे दोबारा से। यदि आपने आंसर नहीं किए हैं या कोई कंफ्यूजन रह गया है तो वापस से प्रीवियस वीडियो देखेंगे। Is that clear? I hope, आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आप आराम से सक्षम हुए होंगे प्रश्न उत्तर करने के लिए। फिर मिलेंगे अपन नेक्स्ट चैप्टर के साथ, जब तक धन्यवाद।